आप नींद में कई नकारात्मक चीजों या सकारात्मक चीजों को बढ़ा सकते हैं, ये बहुत आसान है, बस नींद की साथना, तो एक अलाम से अचानक जागना जीवन जीने का सबसे अच्छा तरीका नहीं है। आप में से कितने लोग किसी दिन सुभा उठने के बाद बेवज़े, बहुत बुरा महसूस करते हैं, बिलकुल बेवज़े, अगर साल में कम से कम दो तीन बार भी ऐसा हो रहा है, अगर ऐसा है, तो आपको सोने से पहले कुछ चीज़ें करनी चाहिए, ये बहुत ही महत्वप आत्मक चीज़ों या सकारात्मक चीज़ों को बढ़ा सकते हैं, आप नींद में सुखदता ये अप्रियता को बहुत कुछलता से बिना रुकावट के बढ़ा सकते हैं, आप दिन में भी उन्हें बढ़ा सकते हैं, पर कई रुकावटे होंगी, वो बहुत कुछलता से नही पर अगर आप किसी निश्चित तरह से सोने जाते हैं, और सुभा बहुत बुरा महसूस करते वे उठते हैं, बिलकुल बेवजा, तो मतलब आप रात में बहुत कुशलता से चीजों को सेते हैं, खराबंडों को, बात सिर्फ मानसे का शांती की नहीं है, ये समय के साथ बड़ तो रात को सोने से पहले आपको कुछ चीजों का ध्यान रखना चाहिए अगर आप मास और वेसा भोजन करते हैं, तो उसे सोने से कम से कम तीन से चार गंटे पहले खाएं, ताकि पाचन पूरा हो जाए सोने से पहले थोड़ा पानी पी कर सोने जाएं, आप देखेंगे कि इसी से वो ठीक हो जाएगा एक आसान चीज की जा सकती है, वो है स्नान, हमेशा सोने से पहले नहाएं, इससे काफी फर्क पड़ता है इस मौसम में ठंडे पानी से नहाना मुश्किल हो सकता है, तो आप गुन-गुने पानी से नहाएं, रात को गरम पानी से नहाएं, गुन-गुना पानी ले, यह आपको सजग बनाता है आप सोचेंगे, अरे मैं सो नहीं पाऊंगा, कोई फर्क नहीं पड़ता, आप 15-20 मिनट या आदे घंटे बाद सोएंगे, मगर नींद बहतर आएगी, क्योंकि इससे कुछ चीज़ें हट जाएंगी जब आप नहाते हैं, तब सिर्फ तवचा की गंदगी नहीं हटती क्या आपने देखा है, जब आप बहुत तनाव और चिंता में होते हैं, तब सिर्फ नहाने से ऐसा लगता है, मानो बोज लगभग उतर गया हो क्या आपने ये नहीं देखा है, तो ये सिर्फ तवचा की सफाई नहीं है, पानी के शरीर पर गिरने से बहुत सारी चीज़ें होती है सनान एक बहुत बुन्यादी भूत चुद्धी है, क्योंकि आपका शरीर सतर प्रतिशत से अधिक पानी है अगर आप उस पर पानी गिराएं, तो एक तरह का शुद्धी करण होता है, जो तवचा की सफाई से परे है एक और चीज़ अगर आप करना चाहें, आप बस एक जैविक तेल का दिया जला लें रूई की बाती और कोई भी तेल, यहां आप क्या इस्तिमाल करते हैं? साधारन खाने का तेल, लिंसीड ओयल, राइस ब्रैन ओयल या तिल का तेल, आपके पास क्या है? ओलिव ओयल ठीक है, रूई की बाती के साथ कोई भी जैविक तेल लेकर, एक छोटा दिया उस कमरे में कहीं जला लें, जहां आप सोते हैं, आप देखेंगे कि ये चीज़ें बिलकुल गायब हो जाएगी अगर आप कोई मंतर जब सकें, या सोने से पहले रात को योग अभ्यास कर सकें, तो बिस्तर पर बैठ कर उसे करें, अगर आप ईशा क्रिया करना चाहते हैं, तो वो नेट पर उपलब्ध है आम तोर पर भारत में आप से कहा जाता है, कि सोते समय अपना सिर उत्तर दिशा की ओर नहीं रखना चाहिए आपको पता है? अगर आप रात में उत्तर की ओर सिर करके सोते हैं, जब आप लेटे हुए होते हैं, तो धीरे धीरे खून आपके दिमाग की ओर बढ़ने लगेगा जब दिमाग में रक्त संचार बढ़ जाएगा, तो आप शांती से नहीं सो पाएंगे अगर आपके दिमाग में किसी प्रकार की भीतरी कमजोरी है, या आप अधिक उम्र के हैं, तो आप नींद में मर सकते हैं, हैमरेज हो सकता है क्योंकि ज्यादा खून दिमाग में घुसने की कोशिश करता है, जहां खून की नसें बाल जैसी होती है और चुम्ब की शक्ती कुछ ज्यादा खून भेचती है, सीधे खड़े होते समय ऐसा नहीं होता जैसे ही आप लेटते हैं, सिर की ओर ये खिचाव इतना तीवर होता है, कि खून धीरे-धीरे दिमाग की ओर जाने की कोशिश करता है तो इससे बचने के लिए, ये सिर्फ उत्तरी गोलार्थ के लिए है अगर आप आउस्ट्रेलिया जाएं, तो आपको सिर्फ दक्षिन की ओर नहीं करना चाहिए अगर आप भारत में हैं, तो आपको सिर्फ उत्तर की ओर नहीं रखना चाहिए आप उसे और किसी भी तरया रख सकते हैं, वो ठीक है इसे अपने मन में रखें कि आप सच में नाश्वान हैं ठीक है? सिर्फ शब्दों में नहीं, सच में आप अभी मर सकते हैं आप युवा हों या बूड़े, कोई फर्ट नहीं पड़ता आप अभी मर सकते हैं हाया ना? सोने से पहले, बिस्तर पर बैठ कर सोचें कि ये आपकी मृत्यु शईया है आपके पास जीने के लिए सिर्फ एक मिनिट और है पीछे मुड़ कर देखें कि आपने आज जो किया, क्या वो सार्थक है? सिर्फ ये आसान अभ्यास करें और आप नहीं जानतें कि ये असल में कब होगा? आप मृत्यु शईया पर बैठे होंगे या अस्पताल में लेटे होंगे और कई तरह की चीज़ें आप से जुड़ी होंगी किसे पता वो कैसे होगा? पर रोज इसका आनन्द लें कि आप अपनी मृत्यु शईया पर बैठे हैं पीछे मुड़कर देखिए कि आज मैंने इन 24 घंटों में जो किया है क्या वो सार्थक है? क्योंकि अब मैं मर रहा हूँ अगर आप ऐसा करेंगे तो आप एक सार्थक जीवन जीएंगे मेरा विश्वास कीजिए तो रोज रात को सोने से पहले आप सभी को ऐसा करना चाहिए आखरी तीन मिनट जो भी चीज़ें आपने इकठा की है शरीर मन की बातें चीजें छोटी चीज़ों को अंदेखा मत कीजिए ये छोटी चीज़ें बड़ी चीज़ें मैंने देखा है कि कैसे लोग अपना तकिया भी लेकर चलते हैं क्योंकि वो बहुत महत्वपूर्ण है तो आपका तकिया आपकी चपल अगर आपके रिष्टे हैं सब कुछ जो आपने इकठा किया है उसे एक और रख कर सोईए अगर आप इस थिती में सोईगे तो आप अधिक रोष्णी अधिक उर्जा और आपकी कलपना से भी अधिक संभावनाओं के साथ जागेंगे बस जीवन के रूप में सोईए पुरुष एस्तरी के रूप में नहीं इस या उस रूप में नहीं सब कुछ नीचे रख दीजे बस ये बहुत आसान है सिर्फ मींद की साधना कम से कम इतना आपको करना चाहिए तो आप जैसी ध्वनियों में जागते हैं वो कई रूपों में आपके दिन की प्रकृती और आपके जीवन का भविश्य तय करेंगी तो एक अलाम से अचानक जागना जीवन जीने का सबसे अच्छा तरीका नहीं है अच्छा होगा कि अगर आपकी नींद जिस तरह का भोजन आप करते हैं और जिस तरह के विचार और भावनाये अपने अंदर रखते हैं और आपने अपने शरीर में जीवन्त्ता का जो स्तर बनाए रखा है उससे तय होगा कि आपको कितनी नींद की जरूरत है मान लीजे आपको तीन, माफ कीजे, मान लीजे आपको आठ या बारा घंटे की नीद की जरूरत है मैंने गलत संख्या बोल दी आपको जितनी भी नीद चाहिए, आप अपनी जरूरत जानते हैं तो परियाप्त जल्दी सोने चले जाएं, ताकि आप अपने आप जाक सकें अगर आप खुद जाकते हैं और मान लीजे आपको संदे है कि आप जाक पाएंगे या नहीं तो अगर आपके पास कोई मंत्र है, अगर आप किसी वैराग्य मंत्र से जुड़ गए हैं, तो आप उसका इस्तिमाल कर सकते हैं शारेरिक रूप से आपका एक महतुपून पहलू है, आपका हृदय, जो आपके रक्त संचार के लिए पंपिंग स्टेशन है, जो शरीर में जीवन भरता है ये ना हो, तो कुछ नहीं होगा ये बाई तरफ से शुरू होता है, तो आपको पता है, भारत में आपसे कहा जाता है, कि आप जब जागें, तो आपको दाहिनी तरफ करवट लेकर उठना चाहिए बताया है, अगर आप बाईं तरफ करवट लेकर उठेंगे, तो आपके साथ खराप चीजें होंगी खराप चीजें उस तरह नहीं जब आप आराम के स्थिती में होते हैं जब शरीर आराम में होता है, तो मेटबॉलिक क्रिया धीमी होती है जब आप उठते हैं, तो सक्रियता में एक उछाल आता है इसलिए भारत में कहा जाता है देखे, ये चीजें जीवन का हिस्सा थी, इन्हें आप छोड़ रहे हैं जीवन का पूरा विज्ञान, जीवन का हिस्सा था आपसे कहा गया कि सुबा जागने से पहले अपनी हथेलियां आपस में रगड कर ऐसे देखना चाहिए देखना नहीं, आपको उसे अपनी आखों पर रखना चाहिए आप ऐसा कीजिए, आपको भगवान दिखेंगे ये भगवान देखने के बारे में नहीं है अगर आप इन दोनों को साथ रगडेंगे तो सभी नसों के सिरे, आपके हाथों में धेर सारी नसों के सिरे होते हैं अगर आप ऐसा करते हैं, तो शरीर तुरंट जाग जाता है अगर आपको नीन दा रहिए तो ऐसा करके देखिए, सब कुछ जागरित हो जाता है तो सुभा शरीर को हिलाने से पहले आप उसे जगाईए और फिर इसे अपनी आँखों पर रखिए तुरंत आपकी आँखों और आपकी इंद्रियों के दूसरे पहलूं से जुड़ी नसें जागरित हो जाएंगे शरीर के हिलने से पहले शरीर और दिमाग को जागरित होना चाहिए इसके पीछे यही मकसद है, समझे? तो आप ऐसा कीजिए और फिर अपनी दाहिनी और करवट लेकर उठिए आज अगर हम सब सोते हैं तो दुनिया में कल सुभा, लगभग, धाई लाख लोग नहीं जागेंगे प्राकृतिक मृत्यू के कारण मान लीजिए आप कल सुभा जागे आपकी गैरंटी है? क्या आप गैरंटी कार्ट के साथ आएं? कोई गैरंटी कार्ड नहीं, तो मान लीजिए आप जाग जाते हैं बस इतना कीजिए, मैं बता रहा हूँ यह आपके आध्यात्मिक प्रक्रिया का एक सरल पहला कदम है कल सुभा जब आप जागें तब जाचिए, आप वाकई जगें हैं या मर गए हैं? अगर आप जगें हैं, तो एक छोटा सा जश्न तो बनता है आपको उटकर नाचनी की जरूरत नहीं है कम से कम आप मुस्करा सकते हैं, कि अब भी जीवित हैं धाई लाख लोग मर गए, वो आपकी और मेरी तरह थे यहां मैं आप भी जीवित हूँ, एक बड़ी मुस्कुराहट, आप देंगे मैं मैंनेज करनी की बात कर रहा हूँ अगर ढ़ाई लाख लोग मर गए, तो कम से कम 30 से 50 लाख लोगों ने अपना कोई प्रेजन खो दिया आप उन 3-4-5 लोगों को देखिए, जो आपके लिए माइने रखते हैं, वो सभी आज जिन्दा हैं, एक और बड़ी मुस्कुराहट देंगे या नहीं? जिन्दा अगर मान लीजिए, अभी हम आपके सिर पर बंदूक रख देते हैं, क्या आप रात महसूस करेंगे? नहीं, आप डर जाएंगे, है न? तो जीवित होना इतना कीमती है, है की नहीं? आपका जीवित होना इतना कीमती है, तो कल सुभा, ढाई लाख लोग रात में मर गए, मगर आप अब भी जीवित हैं, क्या इसके लिए कम से कम एक बड़ी मुस्कुराहट नहीं होनी चाहिए? और सभी लोग जो आपके लिए माइने रखते हैं, वो सब आज जीवित हैं, एक और बड़ी मुस्कुराहट सब्सक्राओ